इंडियन टीम साफ्ट अफ्रिकन टीम के साथ खेलेगी अपना मुकाबला 5 नोवंबर 2030 को इडेर गार्डिन कोलकता में ICC किर्केट वर्ल्ड कप 2030 में ये 37 मैच रहेगा तच्छड अफ्रिका का जो प्रफॉर्मेंस रहा है इस वर्ल्ड कप में वो काफी उम्दा रहा है 2015 वर्ल्ड कप की तरह ही सेम टू सेम परदसन किया है अफ्रिकन टीम ने 2023 में इनके नियमीत कप्तान यानि कि टेमबा बवुमा पिछले कुछ मैचों से अनवेलिबल रहे हैं और उमीद ऐसे लगा ज़री कि आने वाले मैचों में भी वो अनवेलिबल रहेंगे फिलाल उनके होने नवने से ज़्यादा फरक नहीं पड़ा है टीम को क्योंकि उनके नहीं रहने पर भी टीम ने काफी अच्छा प्रफॉमेंस किया है फिलाल अगर पॉइंस टेबल पर देखा जाए तो अफ्रिकन टीम इसे में दो नंबर पर है याने कि इंडिया के बाद दूसरा नंबर अफ्रिकन टीम का ही है सबसे मज़े की बात ये है कि इनका रन रेट इंडिया से भी बेटर है पांच मुकाबले खेले हैं और पांच मुकाबलों में से चार जित और एक हार निसीग होई है इनको और जो हार मिली है वो नीदर लेंड टीम से मिली है तो फिलाल ओवराल परफॉमेंस काफी अच्छा है उमीद यही लगा जा रही है कि होसता कि ये फाइनल के आज पास जा सकी ये टीम या ये फोसता कि फाइनल इंडिया के सब सेखती भी नज़रा है तो फिलाल इस मैच के टिकट के बारे में अपडेट जो निकल क्या रही हो जाई है कि इस महिने के लाश्ट में इसके टिकटे आने की पूरी पूरी चांसेस हैं लाश्ट में मतलब 31 तारी को बया सकती है और ऐसा भी होसता कि एक नौवंबर को आ जाए यानि कि मान के चले कि आज से कुछ दिन बाश्ट से जो है इसके टिकटे पूरी पूरी चांसेस हैं बुक मैचों पे बुकिं के लिए डाल दीजाए और ऐसे भी उमीद लगा जा रही है कि इसके टिकट जो है वो सिलंका मैच वाले टिकट के साथ ही आ जाए यानि सिर्रंका वाले मैश का टिकट और अफ्रिका वाले मैश का टिकट दोनों एक साथी बुक मैसों पे अबेलबल हो जाए बुकिंग के लिए तो फिलाल जो भी एकजेट डेट निकल काती है या जो भी टाइम निकल काता है जब भी मुझे जनकारी मिलेगी तो मैं आपके सामने लाले को पोस्ति करूँगा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दिएगा नहीं पसंद आया डिस लाइक कर दिएगा चैनल को अब निकल कर दिए तो कर दिएगा सब्सक्राइब यहां मिलता है को पूरा दिया है